बच्चों, कॉफ़ी जो है वह चाय की तरह का ही एक पेय पदार्थ है। यह जो है एक हरी झाड़ी का बीज है, बीज के रूप में हमें प्राप्त होता है। इसे भून कर, पीस कर, पाउडर के रूप में तैयार कर उससे पेय पदार्थ तैयार किया जाता है। कहवा का जो उत्पत्ति स्थल है वह केलका प्रदेश, जो कि इथियोपिया में, इथियोपिया को अबिसिनिया भी कहते हैं। तो जो केलका केल्फा प्रदेश है वह अबिसिनिया के पठार में स्थित है। इसी केल्फा प्रदेश को अर्थात इथियोपिया देश जो है दक्षिणी अफ्रीका महाद्वीप में, उसको कहवा का उत्पत्ति स्थल माना जाता है। कहवा एक उष्णकटिबंधीय पौधा है। इस पौधे के विकास के लिए अधिक आर्द्रता, ढलानदार भूमि तथा 15 से अट्ठाईस डिग्री तापमान आवश्यक है। आधुनिक समय में इसका उपयोग तीव्र गति से बढ़ता जा रहा है। इथियोपिया में जहाँ यह केफा प्रांत में सर्वप्रथम उत्पादित इसकी उत्पत्ति हुई, वहाँ से इसे लाल सागर होते हुए सऊदी अरब ले जाया गया। यहीं एक अरबवासी ने इसकी गुणवत्ता पहचानी। बाद में अरब के व्यापारियों ने वहाँ से लाकर अरब के यमन प्रदेश में इसको लगाया। और बच्चों, यमन का जो मोचा कहवा है वह विश्व प्रसिद्ध कहवा है। यद्यपि यमन जो है वह कहवा का उत्पत्ति स्थल नहीं है, लेकिन आज यमन की जो मोचा कॉफ़ी है वह विश्व में प्रसिद्ध है। यहीं से अन्य देशों में ले जाया गया। वर्तमान में जो कॉफ़ी का उत्पादन है वह बड़े-बड़े बागानों में किया जाता है, प्लांटेशन क्रॉप के रूप में। सर्वप्रथम इनकी क्या क्यारियाँ तैयार की जाती है, फिर पौधों को फार्मों में पंक्तियों में लगाया जाता है और कॉफ़ी को धूप से बचाना आवश्यक होता है, जैसे कि केले जैसा, केला आदि है, इसको भी धूप से बचाने के लिए केले जैसे जो छायादार पौधे हैं उनको लगाया जाता है। लगभग छः से सात वर्षों में कहवे का जो पौधा है वह फल देने लगता है। कहवा में कैफीन नाम का एक उत्तेजित तत्व पाया जाता है, जिससे कि हमारे इसको, इसका उपयोग करते ही हमारे शरीर में कुछ समय के लिए स्फूर्ति आ जाती है। कहवा की जो कस्में हैं, टाइप्स ऑफ कॉफ़ी, वह प्रमुख जो कस, जो कस, किस्में हैं वो तीन तरह की हैं, अरेबिका, रोबेस्टा और लाइबेरिका। अरेबिका जो है वह विश्व का लगभग तीन चौथाई भाग जो कॉफ़ी है वह इसी किस्म से, अरेबिका किस्म से प्राप्त होती है। यह एक अच्छी क्वालिटी का कहवा होता है जो कि देशज मोचा कहवा से बनता है और मोचा जो है वह यमन का प्रसिद्ध कहवा है।
यह अरब प्रायद्वीप के अतिरिक्त ब्राज़ील व पूर्वी अफ्रीकी देशों में भी अरेबिका जो किस्म है उसकी कॉफ़ी उत्पादित की जाती है। दूसरी जो प्रमुख किस्म है, टाइप है कॉफ़ी का, वह है रोबस्टा। यह पश्चिमी अफ्रीकन किस्म है जो कि कठोर होती है और शुष्क दशाओं में ही पनपती हैं। इसका जो अधिकतर उत्पादन है वह कांगो में होने के कारण रोबस्टा कॉफ़ी को कांगो कहवा भी कहते हैं। कुल कहवा उत्पादन का लगभग 20 प्रतिशत भाग जो है वह रोबस्टा कॉफ़ी से प्राप्त होता है। तीसरी जो प्रमुख किस्म है वह है अरेबिका किस्म। यह अन्य दो किस्मों से घटिया किस्म का होता है और कुल जो कॉफ़ी है उसका 15 प्रतिशत लाइबेरिका किस्म से प्राप्त होता है। लाइबेरिका जो कि नाम से ही प्रतिपादित होता है कि यह लाइबेरिया जो देश है, दक्षिणी सॉरी अफ्रीकी महाद्वीपीय देश है, उसकी मूल किस्म है। जो इसकी भौगोलिक दशाएँ हैं वह उसमें सर्वाधिक पर्याप्त वर्षा की आवश्यकता होती है और उच्च तापमान की आवश्यकता होती है। उष्णकटिबंधीय जलवायु जो है वह इसके लिए उपयुक्त जलवायु है। इसका उत्पादन जो है वह 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर 25 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के मध्य, अर्थात जो उष्णकटिबंधीय जो पर्याप्त वर्षा वाले क्षेत्र हैं वह इसके उपयुक्त क्षेत्र हैं। तापमान जो है वह पहले ही हम डिस्कस कर चुके हैं, लगभग 15 से 28 डिग्री या 27 से अधिकतम 32 डिग्री होना चाहिए। और वार्षिक जो औसत तापमान है वह 21 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। अधिक धूप भी इसके लिए हानिकारक होती है, अतः यह छायादार वृक्षों की छाया में लगाया जाता है। यमन में भारी सागरीय कोहरा धूप से रक्षा करता है, इसलिए यहाँ का कोफा विश्व की बेस्ट क्वालिटी का कोफा कहवा होता है। वर्षा जो है वह 150 से 250 सेंटीमीटर की वर्षा उपयुक्त होती है और 125 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में सिंचाई की सहायता से इसका उत्पादन किया जाता है। ताज़ा हवा तथा प्रकाश से कहवे का जो पौधा है वह तीव्र गति से वृद्धि करता है। मिट्टी की बात करें तो कहवा के लिए गहन उपजाऊ लोहांश तत्व युक्त मिट्टी की आवश्यकता होती है और प्राय जंगलों को जो काट करके तैयार की गई या लावा युक्त जो काली मिट्टी होती है वह कॉफ़ी के लिए उपयुक्त होती है। जैसे हमारे जो लावा का पठार है, प्रायद्वीपीय पठार का जो लावा युक्त काली मिट्टी है वह कॉफ़ी के लिए उपयुक्त है। धरातल जो है टोपोग्राफी वह ढलान युक्त होनी चाहिए। धरातल जो है वह ढालों, क्योंकि अधिकतम जो कॉफ़ी का उत्पादन है वह पहाड़ी ढालों पर किया जाता है ताकि वर्षा का जल इसकी जड़ों में एकत्रित ना हो और यह पौधे, पौधों की जड़ें सड़ न सके।
श्रम जो है पौधे को लेकर पौधे को काटने, फल तोड़ने, बीज निकालने, धोने, धूप में सुखाने आदि जो समस्त क्रियाएं हैं वह मानव श्रम द्वारा ही उत्पाद संपन्न की जाती हैं। अतः कहवे के उत्पादन हेतु सस्ता श्रमिक होना भी आवश्यक है। अब हम बात करेंगे कॉफ़ी के उत्पादन।